हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। So very warm good evening to all. मेरा नाम है अभिनीत सिंह और स्वागत है आप सभी का अड्डा 24/7 पे गाइस। तो चलिए फटाफट से आ जाइए, शाम के छः बज चुके हैं और आज हम लोग यहाँ पे SSC JE का जो जर्नी ऑफ सिलेक्शन है यहाँ पे करेक्शन कर दूं। आज जो है कौन सा आपका सेट नंबर फोर है आपका। तो यहाँ पे जो आपने जर्नी स्टार्ट की है हमने और आपने मिलके, आज इसका कौन सा है सेट नंबर फोर है आपका। तो चलिए गाइस फटाफट से सभी लोग लाइव आ जाइएगा, जिससे जो सेशन इसको मैं फटाफट से स्टार्ट कर सकूं। आज बहुत सारे क्वेश्चन है गाइस और मेजरमेंट के बहुत ही प्यारे से कॉन्सेप्ट आपको सिखाऊंगा, बहुत ही अच्छी अच्छी बातें बताऊंगा, कॉन्सेप्ट है ना, मजेदार कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा और बहुत ही प्यार से हम लोग यहाँ पे सेशन को करने वाले हैं। चलिए फटाफट से सभी लोग आ जाइए। Good evening Kamaljeet, good evening, good evening Varsha, good evening Mohit, Ajay, कैसे सभी लोग? Good evening Shweta, good evening Priyanka, good evening Ajay, कैसे सभी लोग? We also love you all. चलिए तो फटाफट से सभी लोग आ जाइए और एक बार सभी लोग सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, जिससे यहाँ पे देखिए जो फ्री में कंटेंट मिल रहा है ना, हर कोई इस तक रीच कर पाए, जिससे भाई सबका भला हो। गुड इवनिंग मनप्रीत। चलिए फटाफट से सभी लोग आ जाएंगे। और बढ़िया आजकल तो बारिश वारिश हो रही है ना, बारिश का गर्दा हो रहा है दिल्ली में तो खूब जम के बारिश हो रहा है। आई होप आपके यहाँ भी हो रहा होगा ना। तो चलिए गाइस फटाफट से आ जाइए सभी लोग। दीपक अहमद हाय, कैसा है भाई? दीपक आ गया, गुड इवनिंग। सबसे पहले आया करो दीपक। हाँ चलिए तो स्टार्ट करें फिर। लेस रॉक गाइस। तो देखिए मैं आपके जो कमेंट है वो थोड़े से कम ले पाऊंगा कि जो नंबर ऑफ क्वेश्चन है वो हमारे ज़्यादा है। सो चलिए श्री गणेशाय नमः करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने लगा हुआ है, बताइए क्या होगा आंसर यहाँ से। क्वेश्चन नंबर वन, तो जो क्वेश्चन नंबर वन है देखिए वो क्या कह रहा है कि which of the following AC bridge is prefer for the measurement of measurement of the inductance having the high Q coils. कहाँ पे आया हुआ है आपका ये? SSC JE 2007 में आया हुआ है। बताइए क्या होगा इसका राइट ऑप्शन, फटाफट से बताइए क्या होगा राइट ऑप्शन। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, है ना। और यहाँ पे जो ब्रिजेस हैं आपके, जो कि तीन चार ब्रिजेस हैं मेजरमेंट ऑफ इंडक्टेंस के लिए, उससे एक क्वेश्चन एसएससी वाला हमेशा आपका पूछता ही पूछता है। तो बताइए फटाफट से सभी लोग। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों आपके कितने ब्रिज हैं आपका, एक तो हो गया मैक्सवेल ब्रिज हो गया, ठीक है, मेजरमेंट ऑफ इंडक्टेंस के लिए मैक्सवेल हो गया। मैक्सवेल के बाद में आपका हेज ब्रिज हो गया, और हेज के बाद में कौन सा हो गया आपका एंडरसन ब्रिज हो गया। मेनली तीन ब्रिज है हमारे पास है, एंडरसन ब्रिज। आप देखिए यहाँ पे जो मैक्सवेल ब्रिज है मेजरमेंट ऑफ इंडक्टेंस के लिए किसके लिए यूज होता है आपका, जो मीडियम क्यू कॉइल्स होता है ना, मीडियम मीडियम बोले तो यहाँ पे जो क्वालिटी फैक्टर है कितना रहता है आपका, वन टू टेन रहता है आपका क्वालिटी फैक्टर का वैल्यू, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे पता कैसे लगाएंगे, यहाँ पे M for Maxwell, M for medium. अब यहाँ पे हेज ब्रिज की अगर मैं बात करूं तो हेज ब्रिज जो हमारा किसके लिए यूज होता है, हाई क्वालिटी फैक्टर के लिए यूज होता है।
हाई क्वालिटी फैक्टर के लिए यूज होता है। और यहाँ पे जो क्वालिटी फैक्टर वो ग्रेटर देन क्या होता है, टेन। तो यहाँ पे देखिए H for Hayes, H for high, बचा क्या आपका, लो कर दो। तो एंडरसन जो है किसके लिए यूज होता है, लो क्वालिटी फैक्टर के लिए यूज होता है। मींस आपका जो क्वालिटी फैक्टर लेस देन क्या होता है यहाँ पे वन होता है। तो मैक्सवेल किसके लिए होगा, मीडियम के लिए, हेज किसके लिए होगा, हाई के लिए, और जो एंडरसन है अपना एंडरसन बाबा किसके लिए होगा, लो क्यू कॉइल्स के लिए यूज होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर टू की तरफ आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, तो यहाँ पे सभी लोगों ने एकदम धड़ाधड़ तरीके से आंसर देना स्टार्ट कर दिया है। बताइए फटाफट से, और एक बार ना सेशन को यार लाइक और शेयर फटाफट से कर दीजिएगा और सभी लोगों को शेयर कर दीजिएगा जिससे सभी लोग जुड़ पाएँ। तो यहाँ पे गाइस देखिए सेकंड क्वेश्चन है, dynamometer type watt meter respond to. तो यहाँ पे देखिए जितना भी डायनामोमीटर टाइप के आपके वाट मीटर होते हैं तो सिंपल ये कौन सी पावर को मेजर करते हैं, average power. Average power it is given by V R M S I R M S cos phi. So यहाँ पे देखिए जो रियल पावर है तो रियल पावर को क्या बोला जाता है, active power. Why it is active power, क्यों बोला जाता है इसको एक्टिव पावर? बिकॉज देखिए यहाँ पे जो रियल पावर होती है it is the responsible for the torque production in the electrical devices. इसीलिए यहाँ पे आपकी जो रियल पावर है इसको एक्टिव पावर भी बोला जाता है, ठीक है। तो जितने भी हमारे इलेक्ट्रिकल मोटर्स होते हैं तो इलेक्ट्रिकल मोटर में जो टॉर्क प्रोडक्शन होता है इसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, आपकी जो real power responsible. That's why this is also called active power. तो यहाँ पे राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, average value of active power. So option is the right option. चलिए तो यहाँ पे सतीश, विशाल, दीपक, मनप्रीत सभी लोग एकदम बढ़िया तरीके से आंसर कर रहे हैं। श्वेता, दीपक, सेबी, मनोज। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन पे आइए। पोटेंशियल ट्रांसफार्मर आर यूज्ड, जो आपके पोटेंशियल ट्रांसफार्मर है वो किस पे यूज किए जाते हैं, बताइए फटाफट से क्या होगा राइट ऑप्शन, बिट फास्ट फटाफट से बताइए। पोटेंशियल ट्रांसफार्मर आर यूज्ड किसके लिए यूज किए जाते हैं, बताइए बिट फास्ट फटाफट से बताइए क्वेश्चन नंबर थ्री का answer. Potential transformer are used to, तो देखिए मेनली आपके पास में दो ट्रांसफार्मर होते हैं, सीटी और पीटी, इस तरीके का। तो जो आपका सीटी, सीटी एंड पीटी, तो जो सीटी पीटी है आपको पता है सीटी और पीटी, तो जो सीटी पीटी है आपका, सीटी जो है आपका किसके लिए यूज होता है, मेजरमेंट ऑफ करंट के लिए यूज होता है आपका, और जो पीटी है वो किसके लिए यूज होता है आपका, मेजरमेंट ऑफ वोल्टेज के लिए यूज होता है आपका। तो यहाँ पे क्या पूछा है, पोटेंशियल ट्रांसफार्मर, तो क्या हो जाएगा, to measure high AC voltage. So option is the right option, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर चार पे आइए। Laboratory type watt meters are, यानी कि जो आपके लैब होते हैं तो लैब में किस तरीके के जो वाट मीटर्स हैं वो यूज किए जाते हैं, बताइए क्या होगा राइट ऑप्शन। यहाँ पे laboratory type watt meter are, जो लैब में आपके वाट मीटर्स यूज किए जाते हैं वो कौन से होते हैं बताइए। एसएससी 2010 में ये क्वेश्चन पूछा गया है, फटाफट से बताइए।
तो अब यहाँ पे देखिएगा जो लैब है आपका, लैब में आपके हमेशा जो यूज़ होते हैं वो कौन से यूज़ होते हैं, इलेक्ट्रोडायनेमोमीटर टाइप जो वाट मीटर्स हैं वो आपके यूज होते हैं यहाँ पे, वाट मीटर्स गेटिंग, ठीक है। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट चाहे आपका लैब हो चाहे इंडस्ट्रीज हो, हर जगह आपके जो वाट मीटर्स यूज किए जाते हैं वो कौन से यूज़ किए जाते हैं, आपके जो इलेक्ट्रोडायनेमोमीटर टाइप वाट मीटर्स हैं वो यूज़ किए जाते हैं, because they are the best. तो यहाँ पे पीयूष, विशाल, मोहित, प्रियंका, श्वेता सभी लोगों ने ऑप्शन सही बताया है, option D is the right option. लेकिन कुछ लोगों ने ऑप्शन सी बताया है, इलेक्ट्रोस्टैटिक टाइप नहीं, इलेक्ट्रोस्टैटिक टाइप जो मेनली इंस्ट्रूमेंट्स है कल भी बताया था, ये आपके दोस्त किसके लिए यूज़ होते हैं, मेजरमेंट ऑफ हाई वोल्टेज के लिए। इनका जो इलेक्ट्रोस्टैटिक टाइप इंस्ट्रूमेंट्स है इनका मेनली जो यूज़ है एज ए वोल्ट मीटर की तरह इनका यूज़ होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच पे आ जाइए। Guard electrode are used in the capacitance measurement to minimise, यानी कि जो गार्ड इलेक्ट्रोड होते हैं वो कैपेसिटेंस के मेजरमेंट में यूज किए जाते हैं, क्यों? ऑप्शन क्या है आपका, fringing of electric field, thermo EMF, dielectric loss और एडी करंट। क्या होगा बताइए, किसके लिए जो आपके गार्ड इलेक्ट्रोड्स है वो यूज किए जाते हैं in the measurement of capacitance, फटाफट से बताइए। तो यहाँ पे देखिए जो आपका मेजरमेंट है आपका ऑफ कैपेसिटेंस। अच्छा देखिए जितने भी लोग देख रहे हैं ना सबको मैं यहाँ पे सलाह दूंगा क्वेश्चन का आंसर विद इन थर्टी सेकंड आपका होना चाहिए। SSC JE में इससे ज़्यादा आपके पास में टाइम नहीं होता है, तो विद इन थर्टी सेकंड आंसर आपको देना है। तो यहाँ पे देखिए, सो ये आपका कैपेसिटेंस है, ठीक है। अब यहाँ पे जो पैरेलल प्लेट्स हैं आपकी कैपेसिटर की, अब आपको पता है यहाँ पे आप बीच में क्या डालते हैं, डायलैक्ट्रिक। तो यहाँ पे जब आप यहाँ पे डायलैक्ट्रिक को इंसर्ट करते हैं तो यहाँ डायलैक्ट्रिक की वजह से जो आपके लॉसेस आते हैं that is called dielectric losses. तो यहाँ पे जो आपके इलेक्ट्रोड होते हैं गार्ड इलेक्ट्रोड, वो किसके लिए यूज़ किए जाते हैं, जो डायलैक्ट्रिक लॉसेस हैं, डायलैक्ट्रिक लॉसेस को मिनिमाइज करने के लिए यहाँ पे जो इलेक्ट्रोड है वो आपके यूज़ किए जा सकते हैं, सो that आपका यहाँ पे मेजरमेंट में कम से कम आपका एरर आए यहाँ पे। तो क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे बिल्कुल सही दिया है, सभी लोगों ने ऑलमोस्ट सही दिया है, दैट्स वेरी गुड। हाँ मतलब जानकारी है आप लोगों को, क्या बात है, है ना। मतलब मौसम के मिजाज के साथ में आपके मिजाज भी बखूबी दिखाई दे रहे हैं। चलिए इसी बात पर क्वेश्चन नंबर सिक्स का गर्दा उड़ाइए यहाँ पे। In dynamometer type watt meter compensating coil, बताइए क्या होगा, फटाफट से बताइए। नो साउंड, साउंड नहीं आ रहा क्या? ऐसा कैसे हो सकता है भाई यार, अपना मतलब देखो साउंड कैसे नहीं आ रहा, अगर साउंड नहीं आ रहा है तो मतलब इतना कैसे चल रहा है तब से। गुड इवनिंग मोनिका। चलो फटाफट से बताइए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे जो डायनामोमीटर टाइप वाट मीटर्स हैं तो they are the dynamometer type watt meter, है ना। अब यहाँ पे देखिए जो एरर आता है, एरर के लिए यहाँ पे जो कंपनसेटिंग कॉइल यूज किया जाएगा।
So this is your load, और यहाँ पे ये क्या है आपका, ये आपका करंट कॉइल जैसे, और ये क्या है आपका प्रेशर कॉइल या वोल्टेज कॉइल, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए जो कंपनसेशन के लिए हम कॉइल यूज करते हैं वो क्या यूज करते हैं, has equal number of turns of the current coil and it is connected in series with the voltage coil. तो यहाँ पे जो आपकी कंपनसेटिंग हम कॉइल यूज करेंगे कहाँ पे करेंगे, पीसी के साथ में सीरीज में, लेकिन उसके जो टर्न्स होंगे वो किसके इक्वल लेते हैं, आपके जो नंबर ऑफ टर्न्स है वो यहाँ पे जो करंट कॉइल है इसके इक्वल लेते हैं, सो that आपकी जो एरर है उसको मिनिमाइज किया जा सके। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, option B is the right option. तो यहाँ पे ऑलमोस्ट सभी लोगों ने बिल्कुल सही आंसर दिया है, दैट्स वेरी गुड। चलिए बहुत बढ़िया, मजा आ गया। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवन पे आइए। Watt meter is being tested under the phantom loading, यहाँ पे इसको अंडरलाइन कर दिए phantom loading. If the watt meter reading is 60 watt then the actual power consumed from the supply is. देखो जब भी इस टाइप के क्वेश्चंस आए ना लंबे लंबे, वहां पे जो कुछ कीवर्ड्स होते हैं क्वेश्चन के, उन कीवर्ड्स को आप क्या कीजिएगा, नोट कर लीजिएगा, वहां पे कीवर्ड्स बस अंडरलाइन कर दिया करो। एसएससी 2011 में क्वेश्चन आया हुआ है, तो बताइए क्या होगा इसका राइट ऑप्शन, बताइए फटाफट से क्या होगा, बेट फास्ट सभी लोग बताएंगे। तो यहाँ पे देखिए जो वॉट मीटर होते हैं अंडर द फैंटम लोडिंग, तो जो फैंटम लोडिंग होता है, फैंटम लोडिंग देखिए जब किसी भी इंस्ट्रूमेंट्स की टेस्टिंग की जाती है ना, तो टेस्टिंग के लिए यहाँ पे कुछ लोड लगाना ज़रूरी होता है हमारा। जब भी आप किसी भी चीज़, चाहे ट्रांसफार्मर हो चाहे कोई भी मीटर हो, जब भी आप टेस्टिंग करते हैं तो टेस्टिंग के लिए कुछ लोड होना ज़रूरी होता है आपके पास। और अगर वो लोड आपको लगाना है तो लोड कैसा होना चाहिए, कम से कम होना चाहिए, so that power consumed during the test should be minimum, कम से कम पावर आपकी कंज्यूम होनी चाहिए। तो यहाँ पे जो फैंटम लोडिंग होता है इसकी लोडिंग वैल्यू बहुत ही कम होती है, मतलब आप निग्लेक्ट भी कर सकते हो हाई लोड के कंपैरिजन में। तो यहाँ से जो फैंटम लोडिंग है इसको यूज किया जाता है किसके लिए, टेस्टिंग के लिए। तो अब यहाँ पे देखिएगा power consumed by the phantom loading is very less, क्योंकि लोडिंग की वैल्यू बहुत कम होती है। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, much less than the 60 watt. Getting my point? Say yes और नो? नहीं, सेम नहीं होगा बाबा। फैंटम लोडिंग का मतलब ही होता है दीपक आपका negligible loading under the testing. अब जब लोड की वैल्यू ही कम है, तो जब लोड वैल्यू कम है तो जो पावर है कम से कम कंज्यूम करेगा कि नहीं करेगा। और यहाँ पे जो 60 वॉट पावर है ये किसका दे रखा है, लोड का जो पावर है ना, लोड के अक्रॉस पावर दे रखा है। वाइल यहाँ पे जो लोडिंग हम यूज कर रहे हैं वो कौन सा यूज कर रहे हैं, फैंटम लोडिंग यूज कर रहे हैं। इसीलिए तो फैंटम लोडिंग हर जगह यूज किया जाता है, अदरवाइज यूज ही क्यों करते। गेटिंग? चलिए।
आगे बढ़ते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। Question number eight, in induction type energy meter, यानी कि एनर्जी मीटर की बात की जा रही है यहाँ पे, everything else remaining the same, मतलब सब कुछ सेम है, एल्स रेडियल डिस्टेंस, यहाँ पे इसको अंडरलाइन कर दीजिए, distance of the brake magnetic poles from the spindle is decrease by ten percent. बहुत ही गलत किया है ना, डिस्टेंस को डिक्रीज कर दिया। उसके बाद में speed of the disc will approximately, तो जो डिस्क का रोटेशन है ना, ऐसे भाग रहा था, आप ऐसे मान लीजिए भागे जा रहे हैं, किसी के पीछे भागे जा रहे हैं, अरे रुको रुको बाबा हमको बात करनी है, कोई आए पीछे से आपके पापा, पापा ने कहा कि चलो डिस्टेंस ये कर दी, अब क्या करोगे, कहोगे कि गलत हुआ बहुत ही, है ना। तो अब जो डिस्टेंस बढ़ने से आपके बीच की जो दूरियां बढ़ेंगी वो कितना होगा, यहाँ पे वही तो बताइए। अब डिस्टेंस बढ़ेगा तो जाहिर सी बात है दोनों के बीच की दूरियां तो बढ़ ही जाएंगी। तो अब यहाँ पे देखिएगा, इन इंडक्शन मीटर, जो आपका इंडक्शन एनर्जी मीटर होता है, तो एनर्जी मीटर में आपका जो स्पीड होता है डिस्क का, है ना, एनर्जी मीटर में जो डिस्क स्पीड होता है N, it is inversely proportional to क्या होता है आपका distance of the brake magnetic, brake magnet. तो एन क्या है हमारा यहाँ पे स्पीड ऑफ द मीटर, और डी क्या है distance of the brake magnet. तो बस यहाँ से इस रिलेशन को मैं क्या लिख सकता हूँ, N one upon N two is equal to D two upon D one. Getting my point. बस अब यहाँ से आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा। तो यहाँ पे जो आपका जो डिस्टेंस है वो कितना हो रहा है आपका, spindle decrease by ten times, है ना, यानी कि यहाँ पे जो डी टू का वैल्यू वो क्या हो जाएगा, zero point nine times of D one upon D one. बस अब यहाँ से जो निकाल लीजिएगा, तो यहाँ से एन टू निकालना है ना, तो वन अपॉन नाइन आएगा, तो nothing but one upon nine, one upon nine कितना आ जाएगा वन पॉइंट वन वन। तो यहाँ पे इलेवन परसेंट हमारा क्या आ जाएगा, राइट ऑप्शन। तो आपका जो इंक्रीज है क्या हो जाएगा, स्पीड, क्योंकि डिस्टेंस क्या हो रहा है आपका कम हो रहा है ना, तो यहाँ से देखिए डिक्रीज वाला ऑप्शन तो वैसे ही घट गया आपका, बी और सी तो कतई नहीं हो सकता है ना, ऑप्शन होगा क्या आपका ए और डी में से आंसर जाएगा। तो इस हिसाब से ऑप्शन भी एलिमिनेट कर सकते हैं। तो जब भी क्वेश्चन में जाए ऑप्शन एलिमिनेट जरूर करके देखें। गेटिंग, चलिए बढ़िया, मजा आया। Option D is the right option. तो यहाँ पे लेकिन वर्षा और मोनिका इन लोगों ने तो यार गर्दा उड़ा दिया, अजय ने भी गर्दा उड़ा दिया, प्रियंका, मोहित, वेरी गुड है, क्या बात है, बहुत ही मज़ेदार, शानदार है ना, जान डाल दी आप लोगों ने सेशन में। इस तरीके के जो क्वेश्चन है ना, क्वेश्चन को बना के आप लोगों ने सच में सेशन के अंदर एक अलग ही जान डाल दी है ना, वेरी गुड। इसी तरीके से दोस्तों मेहनत करते रहिए। एक सीट इस बार आपकी इलेक्ट्रिकल में पक्की है और हो सकता है वो सीट जो है आपकी पीडब्ल्यूडी या फिर एमईएस में भी हो सकती है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन आपका पूछा जा रहा है जो कि 2011 में पूछा गया और इन्होंने कहा है burden of current transformer is expressed as a. आजकल आप लोगों के ऊपर बहुत ही बर्डन हो गया है ना, दिन भर क्लासेस, दिन भर पढ़ाई, लेकिन ये जो बर्डन है वही तो आपको एक दिन क्या दिलाएगा, पैसा, है ना। और जब पैसा आएगा तो क्या होगा, वो वाला सॉन्ग है ना, जब नौकरी लगेगी तो क्या होगा, तो वही हाल है यहाँ पे। तो चलिए इसी बात पे जो क्वेश्चन नंबर वन इलेवन है इसका, सॉरी क्वेश्चन नंबर नाइन का गर्दा उड़ा दीजिए।
तो यहाँ पे सभी लोग प्रभांशु, दीपक, विशाल, सभी लोग धड़ाधड़ तरीके से प्रियंका, मोनिका गर्दा उड़ा रहे हैं। चलिए तो देखिए राइट ऑप्शन क्या होगा हमारा, जो आपका ट्रांसफार्मर है, ट्रांसफार्मर का जो रेटिंग नथिंग बट क्या होता है, बर्डन हो गया आपका। सो क्या होता है आपका, वोल्ट इंटू एम्पियर होता है आपका। तो क्या हो जाएगा आपका, वी ए हो गया। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, B is the right option. ये क्वेश्चन काफी बार एग्जाम में रिपीट हुआ है। मेक श्योर that guys इस तरीके के क्वेश्चन अपने को बिल्कुल भी गलत नहीं करना है, ठीक है। मतलब इस तरीके के क्वेश्चन अगर गलत कर दिया तो बहुत भारी मिस्टेक कर देंगे आप। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन पर आइए फटाफट से। In a phantom loading arrangement energy consumption in the calibration test of watt meter is reduced because, बताइए। अभी अभी मैंने आपको फैंटम लोडिंग के बारे में बताया भी था, तो वहां पे जो फैंटम लोडिंग के बारे में मैंने आपको बताया था, अगर आपने ध्यान से सुना होगा तो डेफिनेटली इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। चलिए फटाफट से बताइए क्या होगा राइट ऑप्शन क्वेश्चन नंबर टेन का। ये एसएससी 2012 में पूछा गया है। बताइए फटाफट से, बिट फास्ट, सभी लोग बताएंगे, फटाफट से गर्दा उड़ा दीजिए। यहाँ पे क्या होगा right option in phantom loading arrangement, फटाफट से बताइए सभी लोग। तो देखिए जो फैंटम लोडिंग होगा यहाँ पे एनर्जी कंजप्शन है ना, तो देखिए वाट मीटर के अंदर जो फैंटम लोडिंग होता है उसका मतलब ही क्या होता है, the absence of the load in the test. क्या बताया था मैंने कि फैंटम लोडिंग का मतलब ही होता है कि नेग्लिजिबल लोडिंग। तो under the actual test it means that कि देयर इज नो लोड, आपका कोई भी लोड प्रेजेंट नहीं होता है। तो क्या हो जाएगा, the absence of load in the test. Zero percent देखो हाइपोथेटिकली स्पीकिंग आपका एब्सेंट नहीं होता है, होता है लोड आपका, लेकिन दैट कैन बी नेग्लेक्टेड. तो यहाँ पे कुछ लोगों ने बिल्कुल सही ऑप्शन बताया, लाइक मनप्रीत, श्वेता, इन्होंने बिल्कुल सही ऑप्शन बताया है। देखिए बाकी लोगों ने या तो ध्यान से नहीं सुना, क्योंकि पहले मैंने जो फैंटम लोडिंग है इसको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था, लेकिन फिर भी आप लोगों ने सुना नहीं है ना, इसीलिए तो गलत आंसर दे दिए। कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन पे। In the measurement of power, in the measurement of power in a balance three phase circuit by two watt meter method, if two watt meters, यानी कि जो दो वाट मीटर्स हैं इनका रीडिंग क्या है हमारा इक्वल है। तो देखिए यहाँ पे जो भी लोड का पावर है ना, यहाँ पे मान लीजिए कोई भी आपका ये लोड लगा हुआ है और वाट मीटर से मेजर कर रहा है ना, और यहाँ पे जो रीडिंग है आपकी वाट मीटर वन और वाट मीटर टू, यानी कि जो डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू ये क्या है आपके इक्वल रीड कर रहे हैं, whatever the value, reading कुछ भी हो सकता है ना, यहाँ पे दोनों का वैल्यू इक्वल है। तो अब यहाँ पे जो पावर फैक्टर है आपका, पावर फैक्टर क्या रहने वाला है, तो यहाँ पे देखिए जो आपका P1 का वैल्यू मैंने आपको क्या बताया था, root three V L I L cos phi cos thirty minus phi, और यहाँ पे देखिएगा P2 क्या हो जाएगा, यानी कि watt meter two reading root three V L I L cos thirty plus five हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे अगर दोनों वाट मीटर का रीडिंग इक्वल करना है तो इट मीन्स दैट जो फाइव है phi should be zero, phi आपका जीरो डिग्री होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, से यस और नो। अगर यहाँ से देखिए P1 और P2 आपको इक्वल करना है, four P one equal to P two, तो फाइव शुड बी जीरो, और फाइव अगर जीरो है इट मीन्स दैट आपका जो कॉस फाइव है, cos phi zero, cos phi zero, cos zero क्या होता है वन, तो पावर फैक्टर क्या कैसा होना चाहिए, इट शुड बी यूनिटी। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, B is the right option. ये मैंने आपको पिछले सेशन में भी एक इसका क्वेश्चन कराया था। यहाँ पे ये जो जो इक्वेशंस है ना, इसको नॉक कर लीजिएगा। इसके ऊपर एक क्वेश्चन SSC JE में हंड्रेड इन वन परसेंट आएगा। इसको टॉपिक को क्या बोला जाता है, effect of power factor reading on the, sorry effect of power factor on watt meter reading. तो एक क्वेश्चन डेफिनेटली दोस्तों यहाँ से आपका पूछा जा सकता है। और यहाँ से करना कुछ नहीं, बस P1 और जो P2 है इसकी वैल्यू तो रखना है और कुछ नहीं करना है यहाँ पे जो भी फाई आपको दे रखा हो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह पे आइए। The household energy meter is, तो जो महीने का बिल भरते हो ना, महीने का बिल भरते हो तो वहाँ पे आपके घर के सामने एक ऐसा छुटकू सा मीटर लगा होता है, उसी को क्या बोलते हैं, हाउस होल्ड एनर्जी मीटर। अब आपके घरों में जो हाउस होल्ड एनर्जी मीटर होता है वो कौन सा होगा बताइए, रिकॉर्डिंग इंस्ट्रूमेंट या फिर इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट या फिर इंटीग्रेटिंग इंस्ट्रूमेंट या फिर नन ऑफ दीस, बताइए क्या होगा। फटाफट से बताएंगे सभी लोग आंसर यहाँ पे क्या होगा राइट ऑप्शन। आप लोगों के घरों में जो मीटर यूज होता है कौन सा होता है बताइए। तो यहाँ पे विशाल ने ऑप्शन डी बताया है, वर्षा ने ऑप्शन डी बता सॉरी सी बताया है, प्रियंका ने डी बताया है, सतीश, मनप्रीत ऑप्शन सी बता रहे हैं यहाँ पे, Abhishek Rajan sir new questions choose करके लाएं, न्यू क्वेश्चंस, अरे अभी पीवाईक्यू है, न्यू क्वेश्चंस भी आएंगे, ठीक है। और यहाँ पे अहमद ने ऑप्शन सी बताया है। और देखिए यहाँ पे जो राइट ऑप्शन होगा वो कौन सा होगा, इंटीग्रेटिंग इंस्ट्रूमेंट। ये जिन लोगों ने बताया है उन्होंने क्या किया है, आपका घनघोर गलती की है ना। ऐसी गलती आपको <clears throat> नहीं करनी चाहिए थी मेरे हिसाब से। मतलब कैसे कर सकते हो, आपका जो इंटीग्रेटिंग टाइप एनर्जी मीटर है ये क्या है आपका यूनिवर्सली यूज होता है आपका, ठीक है, यूनिवर्सली यूज्ड, यूनिवर्सली यूज्ड होता है किसके लिए, एनर्जी की बिलिंग के लिए। फिर आपने इसको कैसे गलत कर दिया, आई कांट अंडरस्टैंड। कितनी बार बताया है कि जो एनर्जी मीटर होता है induction type energy meter, that are also known as integrating type instrument, और आपका ये यूनिवर्सली यूज होता है किसके लिए, एनर्जी की बिलिंग के लिए आपका। देन कैसे आप लोगों ने गलत कर दिया, आई कांट अंडरस्टैंड, ठीक है, बहुत ही बड़ा गलती किया आप लोगों ने। मतलब इस तरीके की घनघोर गलतियां दोस्तों नहीं करनी है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर तेरह पे आइए, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर बारह, सॉरी एसएससी दो हज़ार बारह में पूछा गया है। अभिषेक रंजन, अभिषेक भाई यार देखो ऐसा है, पहले ना पी वाई क्यू सॉल्व करेंगे, क्योंकि जो आपके 20 परसेंट क्वेश्चन है वो किस में से आएंगे, पी वाई क्यू में से ही आएंगे आपके, है ना। मतलब 20 परसेंट आपके हर साल रिपीटेड ही होते हैं। एक बार जब हम पी वाई क्यू खत्म कर लेंगे फिर आपके लिए नए सेशन डिजाइन किए जाएंगे, मतलब I mean यहाँ पे जो मेजरमेंट के नए क्वेश्चन है वो आपको देखने को मिलेंगे। चल तो इसीलिए पहले यहाँ पे गर्दा उड़ा दीजिए किसका, पी वाई क्यू का। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टीन, देखिए एक चीज हमेशा याद रखिएगा, क्वेश्चन से हमेशा आपको कॉन्सेप्ट सीखना होता है। यहाँ पे जितने भी आपको क्वेश्चंस कराना हो, इसके जो कॉन्सेप्ट है ना वो किसी भी एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल रहेंगे। तो यहाँ पे बेसिकली आपको जो कॉन्सेप्ट है उनको सीखना है। और गाइज यार फटाफट से जितने भी लोग देख रहे हैं, अभी लाइक्स यार बहुत कम है, तो यार एक बार फटाफट से लाइक कर देंगे सभी लोग, है ना, प्यार से सभी लोग। अगर सेशन में मज़ा आ रहा है एकदम, है ना, धड़ाधड़ तरीके से सेशन चल रहा है, तो फटाफट से सेशन को सभी लोग लाइक कर देंगे। तो यहाँ पे लोकेश ने ऑप्शन ये बताया है, प्रियंका ने भी बताया है और दीपक ने ऑप्शन ये बताया। तो यहाँ पे देखिए क्या होगा, ये आपका क्या है, यहाँ पे देखिए पोटेंशियल डिवाइडर। तो यहाँ पे जो आपका पोटेंशियल डिवाइडर लगा हुआ है, पोटेंशियल डिवाइडर की रीडिंग क्या होनी चाहिए, इंडिपेंडेंट ऑफ द फ्रिक्वेंसी. तो कहीं भी अगर ये वाला शब्द आए ना, इंडिपेंडेंट ऑफ फ्रिक्वेंसी, अगर फ्रिक्वेंसी से इंडिपेंडेंट रीडिंग को आपको कराना है तो टाइम कांस्टेंट क्या होना चाहिए, it should be equal. तो इंडिपेंडेंट ऑफ फ्रिक्वेंसी के लिए टाइम कांस्टेंट क्या होना चाहिए, time constant should be equal, time constant of both meter, both meter should be equal, time constant आपके इक्वल होने चाहिए। अब यहाँ पे देखिए सर्किट कैसा है, आरसी सर्किट। तो आरसी सर्किट यहाँ पे लेट it be इसका टाइम कांस्टेंट टी वन है और इसका टाइम कांस्टेंट टी टू है। तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, टी वन टाइम कांस्टेंट, तो T one is nothing but R one C one और टी टू क्या हो जाएगा हमारा are to C to. तो यहाँ पे दोनों की वैल्यू को इक्वेट कर दीजिएगा, तो R one C one equal to क्या हो जाएगा, are to C to. बस आगे हमारा आंसर है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, R one upon R two is equal to C two upon C one. Option B is the right option. तो यहाँ पे सभी लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने ऑप्शन सही बताया, कुछ लोगों ने गलत भी बताया। नो इशू, जिन्होंने गलत बताया वो सिर्फ ये सीख लें कि यहाँ पे आपका इंडिपेंडेंट ऑफ फ्रिक्वेंसी के लिए टाइम कांस्टेंट क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। चलिए मज़ा आया, अगर मज़ा आ रहा हो तो सेशन में सुंदर से प्यारे से कमेंट करके बता दीजिएगा कैसा लग रहा है। फटाफट से सभी लोग एकदम मतलब सूना सूना पूरा कमेंट बॉक्स लग रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका थोड़ा सही क्वेश्चन है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो पूछा है सीटी और पीटी के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहाँ से देखिए जो आपका सीटी और पीटी मेजरमेंट में यूज हो रहा है, और यहाँ से जो आपका सीटी पीटी के अंदर जो एंगल एरर आ रहा है, जैसे आप फेज एंगल एरर बोलते हैं, दो एरर होते हैं, रेशियो और फेज एंगल एरर। तो यहाँ पे सीटी और पीटी का आपको देखिए दे रखा है 0.7 और 0. सॉरी 0.4 और 0.7 आपको दे रखा है। तो पूछा है कि जो पावर फैक्टर होगा लोड का, पावर फैक्टर में कितना एरर आएगा। ए बी सी डी चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, बताइए फटाफट से। गुड इवनिंग सिंपी, जो यहाँ पे इलेक्ट्रिकल की टाइमिंग का क्लासेस है वो कितने बजे होता है? सिक्स पी एम से होता है ना, छः पी एम पे आपको लाइव होना है डेली मंडे टू सैटरडे। चलिए फटाफट से बताइए सारे लोग क्या होगा राइट ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर चौदह, यहाँ पे देखो अभिषेक, वहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि जो आपका जो मीटर की रीडिंग है, यानी कि जो पोटेंशियल डिवाइडर का रीडिंग है, क्योंकि कैपेसिटेंस लगा है ना, कैपेसिटेंस के केस में क्या आएगा, फ्रिक्वेंसी आएगा X C, X C equal to one क्या होता है, one upon two pi F C. तो अगर मान लीजिए सप्लाई का फ्रिक्वेंसी चेंज हो गया है ना, सप्लाई का अगर फ्रिक्वेंसी चेंज हुआ तो फ्रिक्वेंसी का जो इफेक्ट है वो किस पे जाएगा, मीटर की रीडिंग पे जाएगा, सो that error produce होगा। तो अगर वहां पे दोनों मीटर का टाइम कांस्टेंट आप इक्वल कर दें तो जो फ्रिक्वेंसी की वजह से यहाँ पे एरर आएगा वो एलिमिनेट हो जाएगा। और आरसी सर्किट का टाइम कांस्टेंट क्या होता है, R equivalent into C equivalent. तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह, क्वेश्चन नंबर चौदह में आपको देखिए क्या करना है, यहाँ पे सीखना है जो आपका ट्रू वैल्यू होता है, true value, true value of load power factor in case of CT और पीटी आपको कितना मिलता है, 60 डिग्री मिलता है। ठीक है, ये यहाँ पे आपको याद होना चाहिए था, पता होना चाहिए था कि जो true value of load power factor in case of CT और पीटी अप्रोक्सीमेटली कितना मिलता है, 60 मिलता है आपको। अब यहाँ पे क्या निकालना है, देखिए जो ट्रू वैल्यू है वो कितना आता है आपका, 60 है आपका। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए जो एरर है वो कितना आ रहा है आपका, लेकिन एक्चुअल में आपको मिलेगा कितना, ये तो आपका मतलब ट्रू वैल्यू है, ये तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन यहाँ पे जो सीटी और पीटी की वजह से इसमें जो ऐड हो रहा है वो हमारा कितना हो रहा है, so let it be five C T five P T, है ना, सी टी पी टी की वजह से यहाँ पे फाइव ऐड होगा, तो टोटल जो हमारा कितना आ जाएगा सिक्सटी प्लस जीरो, सी टी की वजह से कितना आपका जीरो पॉइंट फोर और पी टी की वजह से कितना है जीरो पॉइंट सेवन, तो नथिंग बट कितना आ जाएगा सिक्सटी वन पॉइंट वन आ गया हमारा, है ना। अब यहाँ से फाइव कितना आ गया सिक्सटी वन पॉइंट वन, इसका मतलब पावर फैक्टर कितना आ जाएगा कॉस सिक्सटी वन पॉइंट वन आ जाएगा। सिंपल, यहाँ पे सिंपल ट्रिक है, क्या करना है आपको ऐड कर देना है, आपका ट्रू वैल्यू कितना होता है सिक्सटी डिग्री होता है, इसमें बस ऐड कर देना है, तो यहाँ से जो आपका एरर है वो आपका आ जाएगा। गेटिंग, इस टाइप के क्वेश्चंस प्रीवियसली कई बार रिपीट भी हुए हैं, सो रिमेंबर दिस क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे चलिए। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, the small pockets of air in the high voltage cable provide dash relative permeability dash electric field and these sites breakdown is likely to be initiated. Question देखने से लग रहा है पावर सिस्टम का, लेकिन मेजरमेंट में डाल दिया गया है, नो इशू, कोई बात नहीं है। चलिए यहाँ पे गर्दा उड़ाएंगे इसका भी। वैसे केबल का क्वेश्चन है आपका ये, झक्कास कॉन्सेप्ट, धन्यवाद। चलिए फटाफट से बताइए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे आ जाइए और थोड़ा सा स्पीड अपना बढ़ाएं क्योंकि मैं तो ऑलरेडी स्पीड में चल रहा हूँ और जो नंबर ऑफ क्वेश्चन है वो ज़्यादा है, तो यहाँ पे सारे क्वेश्चंस को हमें सॉल्व भी करना है। अब देखिए यहाँ पे जो आपका हाई वोल्टेज केबल होता है एचवी केबल, तो जो हाई वोल्टेज केबल है वो कौन सा होता है, जो 33 केबल 33 किलो वोल्ट पे आपके ऑपरेट होते हैं। तो जो हाई वोल्टेज केबल होते हैं, देखिए यहाँ पे आपकी जो रिलेटिव परमेबिलिटी और यहाँ पे क्या है केबल प्रोवाइडेड, ठीक है। तो देखिए जनरली जो आपकी रिलेटिव परमेबिलिटी होती है वो तो जनरली लो होती है, यानी कि जो म्यू है वो आपका लो होगा आपका यहाँ पे। और यहाँ पे देखिएगा जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी केबल की, जाहिर सी बात है क्या होगी, हाई होगी। तो ये लो होगा और ये क्या होगा हमारा हाई होगा। अब इट कॉमन सेंस क्वेश्चन है ना। चलिए तो आपका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, लो कॉमा हाई। मतलब बहुत ही कॉमन सेंस का क्वेश्चन था, लेकिन आप में से सभी लोगों ने आंसर सही दिया है। अगेन देखिए, अगेन इस टाइप का जो क्वेश्चन आपका रिपीट हुआ है एसएससी 2013 में, जो सेम कॉन्सेप्ट अभी अभी मैंने आपको पिछले लेक्चर में, आई मीन टू से कि मतलब <laughs> जो पिछला स्लाइड था उसमें बताया है। तो यहाँ पे बताइए क्या होगा राइट ऑप्शन इसका क्वेश्चन नंबर सत्रह का, फटाफट से बताइए, सभी लोग बताएंगे एकदम धाकड़ धड़ाधड़ तरीके से, गर्दा उड़ा दीजिएगा यहाँ पे, बिट फास्ट। सभी लोग बताइए फटाफट से क्या होगा right option, bit fast, question number सत्रह का। तो यहाँ पे देखिए अगेन यहाँ पे पोटेंशियल डिवाइडर आपको दे रखा है, ठीक है। और यहाँ पे जो पोटेंशियल डिवाइडर है, पोटेंशियल डिवाइडर के बारे में क्या बोला जा रहा है आपका यहाँ से कि यहाँ पे आपको जो वन माइक्रो फेराडे का कैपेसिटेंस है वो कहाँ पे लगा है, तो in the figure amplify see that must be connected across the independent of the frequency. तो देखिए अगेन यहाँ पे इंडिपेंडेंट ऑफ क्या आ गया, इंडिपेंडेंट ऑफ फ्रिक्वेंसी आ गया। तो अगेन आपको क्या करना है, यहाँ से जो टाइम कांस्टेंट है बाबा उसको इक्वल करना है। तो बस टाइम कांस्टेंट इक्वल करके फटाफट से बताइए मुझे यहाँ पे क्या वैल्यू होगा, बताइए फटाफट से क्या होगा।
बिट फास्ट। देखो यहाँ पे जो इनपुट कैपेसिटेंस है, ये वाला कैपेसिटेंस कितना दे रखा है आपको, ये 0.1 माइक्रोफैराडे दे रखा है। अब वो बोल रहा है कि value of capacitance that must be connected across the 100 K ohm. तो यहाँ पे लेट it be आपका जो कैपेसिटर है वो सी कनेक्टेड है। बस हो गया सॉल्व। अब तो हो गया ना, हो गया ना सॉल्व। यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, देखिए 100 के ओम यानी कि 100 into ten to the power three into C that must be equal to क्या हो जाएगा आपका 10 into ten to the power three into क्या हो जाएगा 0.1 into ten to the power minus six. बस यहाँ से जो सी का वैल्यू इसको कैलकुलेट कर लीजिएगा। गेटिंग? चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पे, the AC bridge use for the measurement of dielectric loss in the capacitor. चलिए बताइए, ब्रिजेस के ऊपर क्वेश्चन आया है आपका एसएससी 2014 में। कौन सा जो आपका ब्रिज है जो कि डाइइलेक्ट्रिक लॉसेस को मेजर करने के लिए यूज किया जा सकता है? Anderson bridge, Schering bridge, Wien bridge या फिर हेज ब्रिज। बताइए फटाफट से क्या होगा, बिट फास्ट सभी लोग बताएं, फटाफट से सभी लोग बताएं क्या होगा राइट ऑप्शन। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। देखिए ऐसे क्वेश्चंस का आंसर जो है आपको थर्टी सेकेंड में तो मतलब धड़ाधड़ तरीके से गर्दा उड़ा देना है, ठीक है। अरे बाबा वो दीपक यार एग्जामिनर का मर्जी है, वो कहीं भी कनेक्ट करे, हमने थोड़ी ना पेपर सेट किया है कि ऊपर कनेक्ट नहीं है कि नीचे कनेक्ट नहीं है, है ना। ठीक है दीपक, वो एग्जामिनर कहीं भी कनेक्ट कर सकता है, ये उसके मर्जी है। तो यहाँ पे सभी लोग एकदम धाकड़ तरीके से आंसर कर रहे हैं, मोनिका, सतीश, दीपक, वर्षा, सेबी। चलिए तो यहाँ पे जो राइट ऑप्शन होगा क्या होगा, देखिए एंडरसन ब्रिज किसके लिए यूज होता है, मेजरमेंट ऑफ इंडक्टेंस के लिए, तो डाइइलेक्ट्रिक का कॉन्सेप्ट ही हट गया। ये भी इंडक्टेंस के लिए होता है हेज ब्रिज। बचा वेन ब्रिज, वेन ब्रिज किसके लिए होता है, फ्रिक्वेंसी के लिए, तो बचा क्या आपका शेयरिंग ब्रिज। तो शेयरिंग ब्रिज से जो डाइइलेक्ट्रिक लॉसेस हैं कैपेसिटर के वो आप निकाल सकते हो। तो कैपेसिटेंस के साथ साथ में कैपेसिटेंस मेजर कर सकते हो, यहाँ से आप रिलेटिव परमेबिलिटी मेजर कर सकते हो यहाँ से, और साथ ही साथ आप क्या कर सकते हो, जो डाइइलेक्ट्रिक लॉसेस हैं आपके वो भी शेयरिंग ब्रिज से आप मेजर कर सकते हो। आपका शेयरिंग ब्रिज इतना ज़्यादा यूजफुल होता है। दूसरा जो ब्रिज होता है डी शॉटी ब्रिज, वो इतना काम का नहीं होता क्योंकि वहाँ पे क्या आते हैं आपके एरर आता है। तो यहाँ से जो बेस्ट मेथड होता है कैपेसिटेंस को मेजर करने के लिए वो क्या होता है, हमारा शेयरिंग ब्रिज होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट से। क्वेश्चन नंबर इस पे है, देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो गाइज अगर आप देखिए सेल्फ प्रिपरेशन कर रहे हैं वेल एंड गुड करते रहिएगा, लेकिन अगर आपको नीड है कि हंड्रेड डेज में हंड्रेड डेज में आपको क्या करना है, SSC JE क्लियर करना है any how with कॉन्सेप्ट एंड न्यूमेरिकल। तो यहाँ पे देखिए आप जो इलेक्ट्रिकल का महापैक है, इलेक्ट्रिकल के महापैक को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे ऑल कोर्सेज है ना, जितने भी कोर्सेज होते हैं इलेक्ट्रिकल के महापैक में ये सब इंक्लूड होते हैं। प्लस आपका जो टेस्ट सीरीज है ये इंक्लूड होता है इसमें। और यहाँ पे देखिए आपका जो प्री रिकॉर्डेड, यहाँ पे आपको ऑलरेडी जो प्री रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं वो आपको देखने को मिलते हैं। आपके पास पूरा सेट होता है, लाइव आपके पास में यहाँ रहता है। प्लस जो ई बुक्स हैं आपको ई बुक्स यहाँ पे मिल जाती हैं। ये सारी चीज़ें महापैक में आपके इंक्लूडेड रहती हैं। और यहाँ पे जो वैलिडिटी है वो भी कितना होता है, टारगेटेड वैसे डबल वैलिडिटी होता है। तो एक साल के लिए जितने भी कोर्सेस होंगे वो सारे के सारे यहाँ पे महाकोर्स में आप महापैक के अंदर इंक्लूड होते हैं। अब देखिए जब इसको आप बाय करेंगे तो वहाँ पे आपको जो प्राइस दिखेगा लगभग आपको ये चौदह हज़ार का प्राइस दिखेगा ना, तो इसको आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है चौदह हज़ार का। यहाँ पे मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए कोड यूज़ करना है वो आपको Y four three three, Y four three three ये आपको यहाँ पे यूज़ करना है। अंडर द माई गाइडेंस अगर तैयारी करना है तो कोड यही यूज़ करना है, अगर आप कोई दूसरा कोड यूज़ करते हैं तो मेरी गाइडेंस में नहीं आ पाएंगे। So for electrical maximum discount के लिए आपको वाई चार सौ तैंतीस यानी कि यही कोड यूज़ करना है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की तरफ। हाँ बिल्कुल कर सकते हैं भाई, है ना। देखिए ये कंफ्यूजन आपका लगातार बना हुआ है, क्या इक्विवेलेंट इलेक्ट्रिकल यानी कि इलेक्ट्रिकल प्लस इलेक्ट्रॉनिक्स है ना, इसी का बात कर रहे हो ना, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स है ना, यानी कि जैसे ट्रिपल ई ब्रांच बोला जाता है। भैया ये आपका इलेक्ट्रिकल में ही काउंट किया जाता है। अगर जब आप इलेक्ट्रिकल ब्रांच से गेट का फॉर्म भरोगे तो गेट के फॉर्म में वहाँ पे इलेक्ट्रिकल लिखा नहीं आता, क्या आता है आपका इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स ही आता है। तो इलेक्ट्रिकल एंड जो इलेक्ट्रॉनिक्स है वो आपका इक्विवेलेंट टू इलेक्ट्रिकल ही होता है, ना कि इलेक्ट्रॉनिक्स होता है आपका, ठीक है। लेकिन इलेक्ट्रिकल और जो इलेक्ट्रॉनिक्स वाले हैं वो आपका इलेक्ट्रॉनिक्स में फॉर्म नहीं भर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन में बहुत सारे एग्जाम्स में। तो electrical plus electronics is equivalent to electrical ही होता है। चलिए बताइए फटाफट से क्या होगा राइट ऑप्शन यहाँ पे, बिट फास्ट फटाफट से बताइए यहाँ पे। तो देखिए which of the following bridge generally use for the measurement of the frequency and also capacitance. तो यहाँ पे देखिए जो वेन ब्रिज है, वेन ब्रिज से आप जो फ्रिक्वेंसी के साथ साथ में जो कैपेसिटेंस है इसको भी मेजर कर सकते हैं, ठीक है। तो option C is the not, अच्छा यहाँ ओवेंस ब्रिज लिखा है ना, यहाँ पे क्या होगा वेंस ब्रिज। तो जो वेंस ब्रिज है, वेंस ब्रिज से आप जो कैपेसिटेंस है इसको भी मेजर कर सकते हैं और जो फ्रिक्वेंसी इसको भी मेजर कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पर आइए फटाफट से। The holes are drilled in the disc of the diameter of energy meter two. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, शानदार क्वेश्चन है। टू होल्स आर ड्रिल्ड, देखिए जो आपका एनर्जी मीटर का डिस्क होता है ना, लाइक दिस, वहां पे इस तरीके से दो होल्स है ना, उनको ड्रिल किया जाता है। क्या रीजन रहा होगा इसका बताइए, फटाफट से बताइए।
सभी लोग बताएंगे फटाफट से, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, बेट फास्ट। बहुत सही क्वेश्चन है कि जो एनर्जी मीटर आपने घरों में, आपके घरों में एनर्जी मीटर लगा रहता है ना, उसकी जो डिस्क होती है, यानी कि जो रोटेटिंग डिस्क होती है जिससे मूविंग कॉइल लगा रहता है, ये जो डिस्क हो ना, डिस्क से आपका जो यहाँ पे मूविंग कॉइल लगा रहता है जिसके ऊपर जो पॉइंटर है ये आपका ये रोटेट करता है, यानी कि जो वहाँ पे रीडिंग है ना, रीडिंग आपकी चलती रहती है। अब देखिए होता क्या है, ये जो मान लीजिए मीटर है आपका, है ना, ये मीटर है आपका मीटर। अब आपने क्या किया, at no load, at no load, तो नो लोड पे देखिए जो आपका करंट होगा, आपका load current, load current will be zero. और अगर लोड करंट जीरो है तो क्या मुझे बताइए आपके घर की कोई भी रीडिंग आना चाहिए? बाबा बिल्कुल नहीं आना चाहिए, है ना, एक पैसा खर्च नहीं करना चाहिए। लेकिन under the no load condition यहाँ पे जो मीटर में करंट है वो आपका स्मॉल करंट जो है आपका फ्लो होता रहता है, आई स्मॉल लोड करंट की जो स्मॉल वैल्यू वो इसमें से होके फ्लो होती रहती है, जिसकी वजह से क्या आता है, क्रीपिंग एरर आता है और जो आपकी डिस्क का रोटेशन है वो चलता रहता है, जिससे आपका जो रीडिंग है वो बढ़ता रहता है। तो यहाँ से इसको क्रीपिंग एरर को एलिमिनेट करने के लिए क्या किया जाता है, यहाँ से इसके अंदर जो होल है वो कर दिए जाते हैं, सो that no load पर आपका कोई भी यहाँ पे डिस्क के अंदर रोटेशन ना देखने को मिले। मज़ा आया है ना। चलिए तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 21 का राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, C is the right option. Question number 22 पे आइए फटाफट से, क्या होगा राइट ऑप्शन। तो यहाँ पे वर्षा, दीपक, जयपाल, सतीश, मोहित, मोनिका, वर्षा, सभी लोग एकदम धड़ाधड़ तरीके से ऑप्शन कर रहे हैं, ठीक है। चलिए बताइए फटाफट से क्या होगा राइट ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 22 का। क्वेश्चन नंबर 22 को थोड़ा ध्यान से पढ़ें, जल्दबाजी के चक्कर में आंसर गलत ना कर दें आप लोग कहीं। तो यहाँ पे देखिए, the least number of single phase watt meter required to measure total power consumed by unbalance load. यहाँ पे क्या लिखा है बाबा, अनबैलेंस लोड, और आगे क्या लिखा है, three phase four wire system. तो यहाँ पे देखिए थ्री फेज फोर वायर सिस्टम, तो देखिए ये थ्री फेज जो फोर वायर सिस्टम है, तो three phase four wire system है, आगे कुछ देखने का जरूरत नहीं है। जो नंबर ऑफ वाट मीटर्स होंगे वो आपके कितने होंगे, एन इक्वल टू हमेशा थ्री होंगे आपके। So we required a three watt meter, यानी कि जो पर्टिकुलर आपका थ्री फेज है आपको एक आपका watt meter single phase connect करना पड़ेगा टोटल पावर मेजर करने के लिए। अब यहाँ पे जो तीनों वाट मीटर का रीडिंग होगा वो किसके इक्वल होगा, थ्री फेज पावर के इक्वल होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मोनिका, सतीश, वर्तिका, मोहित, मनप्रीत, वर्षा, सभी लोगों ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। चलिए सो ऑप्शन क्या हो जाएगा, option D is the right option. आगे बढ़ते हैं फटाफट से क्वेश्चन नंबर 23 पे, in which of the following transformer is the secondary winding always kept close. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है ना, नाइस क्वेश्चन, एसएससी 2014 में पूछा गया है। सीटी, पीटी, पावर ट्रांसफार्मर या फिर डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर, आप लोग क्या कहते हैं ना, आप लोगों के जो विचार हैं उसके बारे में क्या है बताइए। यहाँ पे ऐसा कौन सा ट्रांसफार्मर है जिसका सेकेंडरी साइड अपन कभी भी ओपन नहीं कर सकते हैं, बताइए फटाफट से क्या होगा, फटाफट से बताइए।
बिट फास्ट फटाफट से बताइए। तो यहाँ पे ऑप्शन ए बता रहे हैं सभी लोग, तो देखिए बिल्कुल सही बताया। तो देखिए यहाँ पे जो करंट ट्रांसफार्मर है, करंट ट्रांसफार्मर में आपको पता है कि जो प्राइमरी है आपका, प्राइमरी क्या होता है आपका सिंगल टर्न होता है, वाइल जो सेकेंडरी है, secondary has the many turns, है ना। तो this is secondary, this is primary. अब देखिए यहाँ पे गलती से भी अगर सेकेंडरी हमारा ओपन हो गया तो वोल्टेज है वो नंबर ऑफ टर्न्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, वो चाहे सीटी हो या फिर आपका व्हाटएवर है ना, चाहे पावर ट्रांसफार्मर हो। अगर यहाँ पे गलती से ये हमने क्या कर दिया, यहाँ से ओपन कर दिया, तो यहाँ पे जो ओपन सर्किट हो गया, ओपन सर्किट में आपको पता है वोल्टेज एग्जिस्ट करता है, करंट जीरो हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे जो ओपन सर्किट है इसके अक्रॉस जो ह्यूज वोल्टेज है, huge voltage will appear, that will damage this secondary winding. इसीलिए जो सेकेंडरी इसका कभी भी आपको ओपन नहीं कर सकते हैं। गेटिंग? तो आपका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, C T is the right option. कई बार ये क्वेश्चन आपका आया हुआ है। आगे बढ़ते हैं फटाफट से क्वेश्चन नंबर 24, बताइए क्या होगा। Which of the following instrument has the highest torque by weight ratio among the given instrument. मतलब जितने भी आपके यहाँ पे देखिए यंत्र दिए गए हैं, इन यंत्र में जो टॉर्क बाय वेट रेशियो सबसे ज़्यादा किसका हाई होता है, बताइए फटाफट से। बिट फास्ट बताइए क्या हुआ, torque upon weight, torque upon weight का जो रेशियो है वो सबसे ज़्यादा किसमें आपको देखने को मिलता है। बिट फास्ट सभी लोग बताएंगे फटाफट से, फटाफट से सभी लोग बताइएगा। तो यहाँ पे मोनिका, प्रियंका, जय, इन्होंने ऑप्शन जो है वो सी बताया है, मनप्रीत, गगन। तो यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो राइट ऑप्शन होगा वो क्या होगा आपका पीएमएमसी। तो आपका जो पीएमएमसी है, पीएमएमसी में सबसे ज़्यादा आपका जो टॉर्क अपॉन वेट रेशियो जो है आपका हाई रहता है। अब देखिए टॉर्क अपॉन वेट रेशियो जो आपका हाई है ना, अगर यहाँ पे जो torque upon weight ratio high है, जितना ज़्यादा ये रेशियो हाई रहेगा आपका फ्रैक्शन एरर, आपका जो फ्रैक्शन एरर है आपका पॉइंटर के मीटर के अंदर, तो फ्रैक्शन एरर क्या होगा, उतना ही आपका डिक्रीज होगा, उतना ही लेस होगा। तो यहाँ से सबसे अच्छा जो टॉर्क बाय वेट रेशियो वो किसका होता है, पीएमएमसी का। तो इसीलिए जो पीएमएमसी इसका एक्यूरेसी भी आपको बहुत बढ़िया देखने को मिलता है। चलिए याद रखिएगा, अगर torque upon weight ratio low होगा तो आपका जो फ्रैक्शन एरर है ये भी क्या होगा, ज़्यादा होगा। क्वेश्चन नंबर 25 पे ही फटाफट से। ओपन होने पे ही तो बाबा वोल्टेज लगेगा, ओपन में करंट जीरो होता है अभिषेक, लेकिन वोल्टेज अपीयर होता है। शॉर्ट में वोल्टेज जीरो होगा और करंट फ्लो होगा। तो यहाँ पे देखिएगा क्वेश्चन नंबर 25 पे, थैंक यू वर्तिका। तो question number 25, the technique of adding precise amount of time between the trigger point and beginning scope sweep in a CRO known as. तो थोड़ा सा नया क्वेश्चन आया, देखिए ये रहा सीआरओ। सीआरओ का ये क्या है आपका ट्रिगर पॉइंट, यहाँ पे क्या होता है, कैथोड होता है आपका, है ना।
तो this is a trigger point और इस तरीके से यहाँ पे इसकी जो ग्रेडिंग है वो आपकी बनी होती है, ठीक है, लाइक दिस। तो यहाँ पे जो ट्रिगर पॉइंट होता है और जो सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है वो क्या होता है, यहाँ पे कैथोड होता है, सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ से जो ट्रिगर पॉइंट होता है, ट्रिगर पॉइंट के बीच में और जो यहाँ से जो स्वीप है इसके बीच में जो आपका टाइम प्रोवाइड किया जाता है, नथिंग बट ये क्या होता है आपका डिले टाइम, और उसी को क्या बोलते हैं, डिले स्वीप बोलते हैं। गेटिंग? तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, option B is the right option. Again CRO, in a CRO sinusoidal waveform of a certain frequency is display, ठीक है, the value of quantity that can be made out by the observation, यानी कि जो सीआरओ है आपका, सीआरओ में आपको ये वाली जो साइन वेव है, ये साइन वेव आपको दिखाई दे रहा है ना, आपके जो नयन है, नयन ये आपकी जो सीआरओ की वेव है इसको देख रहे हैं। अब आपके नयनों के समक्ष कौन सा वैल्यू मेजर होगा बताइए। खुशबू ये अभी मिक्स सब्जेक्ट नहीं है, अभी हम लोग मेजरमेंट के क्वेश्चंस कर रहे हैं, ठीक है। पहले वन बाय वन करके करेंगे यहाँ पे देखिएगा, उसके बाद में जो मिक्स सब्जेक्ट है वो भी आप लोगों के लिए लाया जाएगा, है ना। हैव पेशेंस, बहुत ही मज़ेदार तरीके से यहाँ पे जो तीन महीने वो आप लोगों के कटने वाले हैं, बहुत ही अच्छे अच्छे और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट के साथ में क्वेश्चंस कराऊंगा यहाँ पे। चलो बताइए फटाफट से क्या होगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स। तो यहाँ पे सभी लोगों ने जो ऑप्शन है वो डी बताया, बिल्कुल सही बताया। देखिए यहाँ पे जो सीआरओ है आपका, सीआरओ जो प्राइमरी यहाँ पे मेजर करेगा वो कौन सा करेगा, पीक टू पीक वैल्यू, यानी कि यहाँ से जो वोल्टेज मेजर करेगा वो कौन सा होगा आपका, पीक टू पीक वोल्टेज आपका मेजर करेगा। Once you make the peak to peak, है ना, एक बार आपने पीक टू पीक वैल्यू को मेजर कर लिया तो आपको फिर पता है यहाँ से जो आपका आरएमएस होता है वो क्या होता है आपका वी एम बाय टू होता है। और आपने एक बार वी एम वैल्यू आपने मेजर कर ली, उसके बाद एवरेज भी कर सकते हैं। लेकिन पहले जो आपको वैल्यू मिलती है वो कौन सी मिलती है, यहाँ पे आपको पीक टू पीक वैल्यू ही सीआरओ मेजर करता है। Getting? So option D is the right option. चलिए thank you so much Manpreet, Priyanka, Vartika. Question number twenty seven पे आइए, क्या होगा राइट ऑप्शन बताइए फटाफट से क्या होगा। In a cathode ray tube focusing anode is located, किसका बात किया जा रहा है यहाँ पे, कैथोड रे ट्यूब। तो देखिए जो आपका सीआरटी है, सीआरटी, सीआरटी क्या होता है आपका, हार्ट ऑफ सीआरओ। सीआरओ का जो हार्ट होता है वो कौन होता है आपका, सीआरटी होता है आपका, ठीक है। ये डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा गया, अरे आई एम नॉट किडिंग, सच में भैया यही क्वेश्चन पूछा गया है कि जो सीआरओ है, सीआरओ का हार्ट कौन होता है, तो सीआरओ का जो हार्ट है वो क्या होता है, सीआरटी, कैथोड रे ट्यूब। अब देखिए जो सीआरटी है इसमें आपका क्या पूछा गया है कि जो फोकसिंग एनोड है ये कहाँ पे लगा रहता है। तो देखिए आपका ये जो सीआरओ है ना, मान लीजिए ये सीआरओ गया, ये रहा सीआरओ। तो यहाँ पे जो आपकी फोकसिंग जो आपका एनोड है ये कहाँ लगाया जाता है, देखिए तो यहाँ पे लगा रहता है आपका तो ये वाला देखिए, ये जो फर्स्ट है, सेकंड और थर्ड, तो फर्स्ट सेकंड थर्ड, यानी कि फर्स्ट और थर्ड पे क्या लगा रहता है आपका एक्सेलरेटिंग। यहाँ पे प्री एक्सेलरेटिंग एनोड होता है और यहाँ पे थर्ड पे एक्सेलरेटिंग एनोड होता है। और जो सेकंड वाला पोजीशन है, सेकंड वाले पोजीशन पे क्या लगा रहता है आपका, जो फोकसिंग एनोड है आपका, फोकसिंग एनोड आपका कनेक्ट रहता है आपका, ठीक है। तो डायरेक्टली डायग्राम हमें पता होना चाहिए। देखिए काफ़ी जो डायग्राम है, डायग्राम में से सीधा सीधा क्वेश्चन जो है आपका पूछ लिया जाता है, ठीक है, गेटिंग। तो आपका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, between the pre accelerating anode and accelerating anode. और यहाँ पे जो फोकसिंग एनोड होता है इस पे पॉजिटिव वोल्टेज अप्लाई किया जाता है। ध्यान रखिए कौन सा पॉजिटिव वोल्टेज अप्लाई किया जाता है। आगे बढ़े, मजा आया। क्वेश्चन नंबर 28 पर आइए, 27 के बाद क्वेश्चन नंबर 28 पे आइए। मजा आया सभी को? फटाफट से बताइएगा यहाँ पे क्या होगा राइट ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 28, यहाँ पे देखिए क्या पूछा जा रहा है क्वेश्चन नंबर 28 में कि जो आपका three upon one by two digit है ये क्या मेजर करेगा। Largest number that can be read in a digital volt meter. तो देखिए जो डिजिटल वोल्ट मीटर है किस तरीके से यहाँ पे जो आपकी रीडिंग है ये आपकी आएगी, बताइए फटाफट से क्या होगा, फटाफट से बताइए। देखो यहाँ पे अगर आपका सिंगल डिजिट है ना, अगर सिंगल डिजिट है ना, तो देखिए सिंगल डिजिट में इसकी जो रीडिंग आएगी वो कहाँ तक कहाँ तक आएगी, सीख लो इसको, जीरो टू नाइन आएगा आपका। और अगर सेकंड डिजिट है आपका, टू डिजिट है आपका, तो टू डिजिट में आपका जो रीडिंग है वो कहाँ तक आएगा आपका, जीरो टू नाइन नाइन आएगा। सिमिलरली तीन में कहाँ आएगा, triple sorry zero zero two nine nine आएगा। इसमें तीन होगा तो triple zero two triple nine आएगा। लेकिन यहाँ पे देखिए जो हाफ बिट है ना, हाफ बिट, तो हाफ बिट में जो आपका एमएसबी होगा, आपका एमएसबी आपका क्या होगा, आपका वन होगा या फिर सॉरी जीरो होगा या फिर आपका वन होगा आपका हाफ बिट में। तो जीरो तो देखो कहीं भी दे नहीं रखा है, तो आपका यहाँ पे ये कितना हो गया थ्री बाई टू, ये आपका तीन बिट हो गया आपका। तो थ्री बाई टू में कितना होगा, थ्री में आपका ट्रिपल नाइन जाएगा। और यहाँ पे देखिए जो आपका हाफ बिट है वो वन करेगा। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, three upon one by two का। तो this is nothing but three one by two, nothing but कितना हो जाएगा आपका वन ट्रिपल नाइन। तो this is the largest value that can be volt meter measure. ठीक है, बढ़िया। चलिए इस तरीके का आप कोई भी क्वेश्चन आते हैं कर लेंगे ना आप लोग। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 29 के ऊपर। What is the order of minimum displacement that can be measured with the capacitive transducer?
अब देखिए ये फैक्चुअल डेटा वाले क्वेश्चन आ गए यहाँ पे। SSC JE हर साल एक से दो क्वेश्चन जो है आपका किसका डालता है, जो फैक्चुअल डेटा है, फैक्चुअल डेटा के ऊपर क्वेश्चन वो लोग डालते ही डालते हैं। तो बताइए यहाँ पे क्या होगा राइट ऑप्शन, जो कैपेसिटिव ट्रांसड्यूसर, तो आपको पता ही है कि जो ट्रांसड्यूसर्स हैं, ट्रांसड्यूसर्स क्या करते हैं, डिस्प्लेसमेंट मेजरमेंट के लिए यूज किया जाता है। तो ट्रांस जो आपका कैपेसिटिव ट्रांसड्यूसर होता है वो किसके लिए यूज किया जाता है, मेजरमेंट ऑफ डिस्प्लेसमेंट। तो ये डिस्प्लेसमेंट को आपका मेजर कर सकता है। अब यहाँ से जो डिस्प्लेसमेंट होगा आपका वो कितना होगा, तो यहाँ पे देखिए जो आपका कैपेसिटिव ट्रांसड्यूसर्स होते हैं they are very very accurate, बहुत ज़्यादा एक्यूरेट होते हैं मेजरमेंट के लिए। और यहाँ से ये लगभग वन माइक्रोमीटर है ना, वन माइक्रोमीटर का जो डिस्प्लेसमेंट है इसको भी मेजर कर सकते हैं, वो भी बहुत ही एक्यूरेसी के साथ में। तो याद रखिएगा क्या हो जाएगा, वन माइक्रोमीटर। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी पे। क्वेश्चन नंबर थर्टी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है देखिए, और ये एसएससी 2014 में आया हुआ है। कभी कभार देखिए एसएससी वाला भी अच्छा क्वेश्चन पूछ लेता है यहाँ पे। तो देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी का क्या होगा राइट ऑप्शन सी। तो देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी में आपका फेजर डायग्राम दिया गया है और यहाँ पे आपकी जो वाट मीटर है उसका करंट आईसी और आईपी दिया गया। एक्चुअली यहाँ पे जो केस है वो किसका है आपका, error due to pressure coil inductance, error due to pressure coil inductance. अगर आपने पढ़ा हो या फिर आपको याद हो तो याद होगा ये वाला केस किसका है कि जो प्रेशर कॉइल का इंडक्टेंस होता है उसकी वजह से क्या आता है आपका सिस्टम में वाट मीटर में एरर आता है। तो अब यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे ये जो आपका फेजर है डायरेक्टली देखो उसने बना के दिया, आपको बनाना भी नहीं पड़ा। तो ये क्या है आपका आईपी यानी कि प्रेशर कॉइल करंट, तो बीटा एंगल से वी को लैग कर रहा है, और ये क्या है आपका आईसी सीसी का करंट यानी कि करंट कॉइल का करंट जो कि साई एंगल से क्या कर रहा है, वी को लैग कर रहा है। तो यहाँ पे जो आपको डिफ्लेक्टिंग टॉर्क मिलेगा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके मिलेगा, कॉस बीटा कॉस साई के प्रोपोर्शनल मिलेगा आफ्टर डूइंग द डेरिवेशन। तो मैं यहाँ पे पूरा डेरिवेशन तो देखिए नहीं कर सकता हूँ। तो यहाँ पे हमारा जो राइट ऑप्शन है वो किसका हो जाएगा कि जो watt meter will be proportional to, तो जो डिफ्लेक्टिंग टॉर्क और जो थीटा होता है यानी कि डिफ्लेक्शन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल निकलेंगे के थीटा से। तो यहाँ से राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, cos beta into cos psi. काफ़ी सही क्वेश्चन है ना, अगर आपने एक किसानी बुक बुक पढ़ा होगा तो वहाँ पे अच्छे से इसको एक्सप्लेन भी किया गया है। हाउएवर यहाँ पे देखिए थोड़ा सा लंबा डेरिवेशन इसको मैं नहीं करा सकता क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा कंज्यूम हो जाएगा, बट स्टिल यहाँ पे मैंने आपको बता दिया किसकी वजह से आता है ये, error due to pressure coil inductance की वजह से आता है आपका, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में आइए, creeping error in a single phase induction type energy meter, मतलब जो क्रीपिंग एरर या फिर क्रीपिंग बोलिए एक ही बात है ना। तो यहाँ पे जो क्रीपिंग एरर आपको देखने को मिलेगा single phase induction energy meter में, वो क्यों मिलेगा बताइए। Thank you so much Vartika. चलिए फटाफट से बताइए क्रीपिंग एरर। तो यहाँ पे जो देखिए जो क्रीपिंग एरर है आपका, क्रीपिंग एरर मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो क्रीपिंग एरर नथिंग बट क्या होता है आपका क्रीपिंग एरर।
So nothing but rotation in disc, rotation in disc at no load. आपका नो लोड पे क्या आता है, आपका एरर आता है, यानी कि कोई भी लोड नहीं है फिर भी आपका मीटर का रीडिंग भागे जा रहा है ना, पैसा। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, जो आपका क्रीपिंग है किसकी वजह से आ सकता है, वाइब्रेशंस की वजह से भी आ सकता है, नो इशू, ओवर कंपनसेशन या फ्रिक्शन की वजह से भी आ सकता है, और ये जो ओवर वोल्टेज है ना, ये आपका मेन कॉज होता है, ध्यान रखिएगा क्रीपिंग एरर आने का ये मेन कॉज होता है। लेकिन यहाँ पे तीनों ही ऑप्शन सही है आपके, सो क्या हो जाएगा, option D is the right option. तो यहाँ पे मनप्रीत, वर्षा, मोनिका, सेबी, सतीश सभी लोगों ने सही ऑप्शन बताया है। आगे बढ़ते हैं यहाँ से क्वेश्चन नंबर 32 पे, modern electronic multimeter measure the resistance. यहाँ पे इस शब्द को क्या कर लो, अंडरलाइन कर दो, यानी कि जो मॉडर्न मल्टीमीटर होते हैं उसमें जो रेजिस्टेंस आपका मेजर किया जाता है वो कैसे मेजर किया जाता है आपका, बताइए फटाफट से क्या होगा। तो यहाँ पे मनीष, अभिषेक, सतीश, इन्होंने भी सही ऑप्शन दिया है। तो देखो दोस्तों, आपका जो मॉडर्न मल्टीमीटर है, कल भी बताया था, वोल्टेज, करंट और रेजिस्टेंस तीन चीज़ों को मेजर कर सकता है, वाइल पावर को मेजर नहीं कर सकता है। तो अब यहाँ पे देखिए जो मॉडर्न मल्टीमीटर होता है इसमें जो रेजिस्टेंस मेजर किया जाता है, nothing but it is the ratio of voltage upon current के रेशियो से मेजर किया जाता है आपका। सिंपल यहाँ पे क्या करता है, V Y R V Y I का रेशियो लेता है और यहाँ से जो मेजर्ड वैल्यू है उसको मेजर करता है किसका, रेजिस्टेंस का। तो यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, forcing a constant current, current को कोशिश की जाती है कि कांस्टेंट रखा जाए सो दैट आपके जो आई स्क्वायर आर लॉसेस है वो कम से कम हो आपके। तो यहाँ पे forcing a constant current measure the value across the unknown resistance, क्योंकि यहाँ पे देखिए रेजिस्टेंस के हम लोग मेजर कर रहे हैं तो आई स्क्वायर आर लॉसेस कम से कम हो, तो आपका जो कांस्टेंट करंट लेने की कोशिश की जाती है यहाँ पे। सो आपका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, C is the right option. आपका ए ऑप्शन कतई भी सही नहीं होगा, इसमें ब्रिज का कोई भी यूज नहीं होता है मेजरमेंट ऑफ रेजिस्टेंस में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 33 पे आइएगा, बहुत सही क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 33, सीआरओ का क्वेश्चन है, बहुत ही सही क्वेश्चन है ना, थोड़ा सा डेप्थ में क्वेश्चन है। तो देखिए यहाँ पे SSC JE भी थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन पूछ लेता है, एकदम ही इसको मतलब बुड़बक मत समझ लेना कि आपका कुछ पूछा ही नहीं जाएगा ना। तो शानदार जानदार यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, उसी तरीके से आप सभी लोग शानदार और जानदार तरीके से गर्दा उड़ा दीजिए दोस्तों। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 33 का राइट ऑप्शन क्या होगा दोस्त, फटाफट से बताएंगे सभी लोग, bit fast. Question number 33, अभी मैं इसका एक्सप्लेनेशन बताऊंगा सो दैट आपको कभी भी कोई भी गलती आज के बाद होने के चांसेस नहीं रहेंगे। फटाफट से बताइए क्वेश्चन नंबर 33 का क्या राइट ऑप्शन होगा।
बिट फास्ट। तो यहाँ पे देखिए जो क्वेश्चन नंबर 33 है, तो क्वेश्चन नंबर 33 में आपको पता है जो सी आर ओ है क्या करता है, एक्स वाई पैटर्न है ना, तो ये वाई पैटर्न हो गया और X Y pattern, X Y pattern आपको देखने को मिलता है हमें। अब यहाँ पे जो एक्स पैटर्न और वाई पैटर्न देखने को मिलेगा तो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस की फ्रिक्वेंसी का जो रेशियो होता है F Y upon F X. F Y क्या है, फ्रिक्वेंसी ऑफ वाई एक्सिस यानी कि वर्टिकल एक्सिस, और एफ एक्स क्या है, फ्रिक्वेंसी ऑफ हॉरिजॉन्टल एक्सिस या एक्स एक्सिस। तो यहाँ पे एफ वाई होता है आपका नंबर ऑफ कट्स या टेंजेंट, नंबर ऑफ कट्स या फिर tangent on horizontal axis, on horizontal axis, ठीक है। और यहाँ पे जो आपका एफ एक्स होता है ये क्या होता है, नंबर ऑफ कट्स या फिर tangent on vertical axis, on vertical, ये होता है आपका, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए बस हो गया सॉल्व, यही वाला क्वेश्चन हमको याद रखना है, यही वाला फॉर्मूला याद रखना है। तो यहाँ से देखिए F Y upon F X, तो अब देखो यहाँ पे आपको जो हॉरिजॉन्टल कट्स कितने दे रखे हैं, 5, और यहाँ पे वर्टिकल कट कितने दे रखे हैं, 2, तो कितना हो जाएगा आपके फाइव बाई टू। निकालना क्या है यहाँ से देखिए आपको 100 हर्ट्ज फ्रिक्वेंसी कितना दे रखा है, यानी कि जो हॉरिजॉन्टल इनपुट है इसका 100 हर्ट्ज दे रखा है, तो एफ वाई आपको यहाँ से निकालना है। तो एफ वाई अपॉन क्या हो जाएगा, सॉरी एफ वाई का वैल्यू यहाँ पे रख दीजिएगा, एफ वाई कितना दे रखा है आपको 100 दे रखा है, और यहाँ से क्या निकालना है, एफ एक्स जो है वो आपको निकालना है। तो हो गया सॉल्व आपका, ठीक है ना। चलिए तो यहाँ से इन दिस वे आप क्या कर सकते हैं, जो क्वेश्चन है इसको सॉल्व कर सकते हैं आप। लेकिन यहाँ से 200 डिवाइडेड बाय आपका कोई ऑप्शन तो मैच नहीं कर रहा आपका, आपका ये आई थिंक 100 नहीं होगा, 1000 होगा ना यहाँ पे सही है ना, आई थिंक 1000 रहेगा तभी आपका आंसर मैच करेगा, ठीक है। वन जीरो एक्स्ट्रा लगेगा यहाँ पे, लगता है जो टाइपिस्ट वाले भैया हैं वो भूल गए होंगे, नो इश्यू, कोई बात नहीं है, है ना। अब यहाँ पे 250 ऑप्शन नहीं होगा, या फिर यहाँ पे ऑप्शन में गड़बड़ कर दिया है, या फिर यहाँ पे गड़बड़ कर दिया है ना, कहीं ना एक जगह तो जो है मिसप्रिंट किया गया है। एनीवे नो इशू, आपको ये वाला जो फॉर्मूला है ना दोस्त, ये वाला फॉर्मूला हमेशा अपनी जुबान पे रखना है भाई, कि कभी भी जो क्वेश्चन आ जाए तो इसका गर्दा उड़ जाना चाहिए, ठीक है ना। फॉर्मूला सबको क्लियर है ना, ऑप्शन या फिर क्वेश्चन में कोई भी मिसप्रिंट हो गया डजेंट मैटर, उससे कोई इशू नहीं है, यहाँ पे आपको ये चीज़ पता होना चाहिए। गेटिंग? चलिए अब यहाँ पे देखो 1000 कर लो तो फिर मतलब देख लेना अपने हिसाब से कौन सा वाला सही जा रहा है आपका। अगर यहाँ से ये जीरो हटा रहे हैं तो यहाँ पे कोई ऑप्शन है, इसमें से कोई गड़बड़ रहा होगा। क्वेश्चन नंबर 34 पे आइए। The error in current transformer can be reduced by designing them. जो आपका करंट ट्रांसफार्मर है, करंट ट्रांसफार्मर में जो आपका एरर है, आपका error in the current transformer can be reduce, किस तरीके से दोस्त रिड्यूस किया जा सकता है? ठीक है, कोई बात नहीं, जो भी है आपका वहां पे एक बार देख लेना, ठीक है। चलिए फटाफट से बताइए क्या होगा राइट ऑप्शन।
तो यहाँ पे देखिएगा current transformer can be reduce, sorry the error in the CT using primary secondary close to each other, बिल्कुल नहीं, high permeability and low losses. बताइए फटाफट से, मैंने आपको आइडियल ट्रांसफार्मर का कुछ बातें बताया था ना, तो देखिए परमेबिलिटी है ना, म्यू आपका जितना हाई होगा, जितना ज़्यादा हाई होगा, जो रिलक्टेंस है क्या होगा आपका, उतना ही ज़्यादा क्या होगा, लो होगा। और रिलक्टेंस जितना ज़्यादा लो होगा आपका फ्लक्स उतना ही अच्छा ट्रांसफ़र होगा आपका, है ना। तो पहली क्वालिटी तो हमें ये मिल गया कि हाई परमेबिलिटी होना चाहिए। दूसरा लो कोर लॉसेस, ऑफकोर्स आपका ऐसा मटेरियल यूज़ करेंगे जहाँ पे कोर लॉसेस क्या हो आपके कम से कम हो चाहिए। तो अगर आप ऐसा मटेरियल यूज़ करते हैं जिसकी परमेबिलिटी हाई हो और आपके जो कोर लॉसेस हैं वो लो हो, तो आपका यहाँ पे जो सीटी है इसमें जो एरर आ रहा है वो डेफिनेटली क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, option B is the right option, ठीक है। ध्यान रहे यहाँ पे क्या पूछा गया है, error in the CT can be reduce by, ये आपको एरर को क्या करना है, रिड्यूस करना है। तो कोई भी ट्रांसफार्मर हो, नॉट ओनली सीटी, हमेशा हम क्या कोशिश करते हैं, परमेबिलिटी ज़्यादा से ज़्यादा हाई हो और जो आपके कोर लॉसेस है, क्योंकि कोर हमेशा एक्साइट रहती है, आपकी करंट फ्लो होता है वहाँ पे, आपका फ्लक्स जनरेट होता है कोर पे, कोर पे जो वाइंडिंग है उसमें, तो इसीलिए आपके जो कोर है, कोर के अंदर जो लॉसेस कम से कम होना चाहिए। कोर लॉसेस दो टाइप के होते हैं, hysteresis and eddy current losses, ठीक है गाइस। तो गाइस आज के लिए इतना ही काफ़ी। कैसा लगा सेशन, अब बारी आती है फीडबैक की, फटाफट से सभी लोग बताएंगे कैसा लगा सेशन, मज़ा आया? और अगर मज़ा आया तो सुंदर से प्यारे से कमेंट करके बताइएगा, और अगर नहीं आया हो तब भी आप बताइएगा ज़रूर कि सर हाँ ये थोड़ी सी कमी लगी है ना। सभी आप सभी लोगों का बहुत बहुत दोस्तों शुक्रिया वीडियो को देखने के लिए, लाइक और शेयर करने के लिए। जो लोग ऑफलाइन देखते हैं यार वो लोग भी कमेंट करके बताया ज़रूर करें कि कैसा रहा आपका सेशन, ठीक है, मज़ा आया या फिर नहीं आया, डेटा वसूल हुआ कि नहीं हुआ। अगर वसूल हुआ है तो फटाफट से सुंदर से कमेंट करके बताइएगा। गर्दा उड़ गया, चलिए बहुत बढ़िया, इसी तरीके से गर्दा उड़ता रहेगा। Thank you so much Deepak and Vartika, Mohit, thank you so much Vishal. अच्छा ये तो नहीं मोहित है ना, thank you so much Priyanka, thank you so much, thank you so much Wonder, Varsha, Sunil, thank you so much. सभी लोगों का गाइस बहुत बहुत शुक्रिया। तो कल हम लोग मिलेंगे यहाँ पे सिक्स पी एम पे, ठीक है, अगेन सिक्स पी एम पे, ओके सिक्स पी एम पे मिलेंगे कल, एक और नया सेट लेके आएंगे और बढ़िया यहाँ पे धमाकेदार तरीके से जो क्वेश्चन है वो करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो कल मिलते हैं, till then tata, take care, bye bye, अपना ध्यान रखिएगा, थैंक यू गाइस।